इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करेंगे एक स्पेसिफिक राइस के बारे में, जिसे कहते हैं Shirataki Rice, जो कॉन्जैक रूट से बनता है और जापान के अंदर इसका बहुत अधिक प्रचलन है। इसके अपार्ट जो लगे हुए कुछ कंट्रीज हैं, जैसे Thailand, Myanmar, Cambodia, Malaysia, Indonesia, China, इन सभी कंट्रीज के अंदर भी ये लिया जाता है, खाया जाता है, खास तौर से जिन लोगों को अपनी ब्लड शुगर कम करनी होती है या जिन लोगों को अपना वजन घटाना होता है। अब कई कंट्रीज के अंदर इन्हीं कंट्रीज से इसको इंपोर्ट किया जाता है। जब आज से करीब तीन साल पहले मेरे को इस चीज का नॉलेज हुआ तो ये जापान से इंपोर्ट हो रहा था और उस समय इसके एक पैकेट की जो कॉस्ट आती थी वो थी दो हजार रुपए मात्र 200 ग्राम प्रिपेयर्ड राइस की, जो डेफिनेटली हम सभी की पॉकेट से एकदम बाहर की बात थी। पर अब ये कॉस्ट वन बाय टेन रह गई है, तो हमने सोचा क्यों ना इसका इंपोर्ट किया जाए हेल्थ बेनिफिट को देखते हुए, और उन लोगों को जो अफोर्ड कर सकते हैं या जो स्पेशल कंडीशन के अंदर इसे कंज्यूम करना चाहें उनको हेल्थ बेनिफिट के लिए जरूर ये दिया जा सकता है। तो चूंकि ये एक नए तरह का चावल है हमारे कंट्री के लिए, इसके लिए इससे संबंधित कई सारे सवालों का उठना लाजमी है। कई लोग इसको नॉनवेज भी बोल सकते हैं क्योंकि इन कंट्रीज के अंदर नॉनवेज का कंजम्पशन बहुत अधिक होता है। तो मैं उन लोगों की नॉलेज के लिए बता दूं कि ये प्योर वेजिटेरियन है और ग्रीन टैग के साथ है। अब इसके अपार्ट कई और कंफ्यूजन हो सकते हैं। लोग बोलेंगे ये आर्टिफिशियल राइस है, कहीं ये प्लास्टिक तो नहीं है, क्योंकि मैंने कई लोगों को ऐसे वीडियोस भी कुछ और कंट्रीज के अंदर बनाते हुए देखा है जो इसको स्क्वीज करके दिखाते हैं, कुछ, कुछ लोग प्लास्टिक से कंपेयर करने लगते हैं। तो उन सभी क्वेश्चंस का हम आंसर करेंगे जिससे इसका प्रॉपर हेल्थ बेनिफिट आप ले सकें, वो भी बिना किसी गिल्ट के। तो एक मैंने इसका क्वेश्चन आंसर प्रिपेयर किया है इन्हीं एक्सपीरियंसेस के बेस पे, उनके मैं आपको आंसर करूंगा स्टेप बाय स्टेप, तो आपको इसका डीप इनसाइड नॉलेज होगा। पहला क्वेश्चन इसमें जो अक्सर पूछा जाता है, व्हाट इज Shirataki Rice? तो ये बेसिकली राइस का एक फॉर्म है। देखिए, शिराताकी जो है ये कॉन्जैक, ये एक वैरायटी है जो कॉन्जैक करके एक रूट होती है। कॉन्जैक किस तरह की रूट है? जैसे हमारे यहाँ पर सूरन होता है, उसी फैमिली का एक प्लांट है कॉन्जैक। उसकी जो रूट है ये सूरन जैसा ही दिखता है, पर ये वो ट्रेडिशनल सूरन नहीं है। हमारे इंडिया में इसका कल्टीवेशन नहीं होता, अन्यथा हम इंडिया में ही इसे बनाने की कोशिश करते। ये आज की तारीख में पूरी तरह से इंपोर्ट ही करना पड़ेगा, क्योंकि जब भी इसका प्लांट बीज से लगाया जाएगा उसे बनने में तीन साल का वक्त लगेगा, तब इसका पूरा बल्ब तैयार होता है।
फिर उस बल्ब से ये शिराताकी के डिफरेंट डिफरेंट या कॉन्जैक के डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। इसका प्रोसेस कैसा है? उस रूट को जो यम जैसा या सूरन जैसा, जिसको एलिफेंट फुट बोलते हैं, उसके जैसा दिखने वाला कॉन्जैक जो होता है, जो ओरिजिनल फोटो आप सामने देख पा रहे हैं, और सूरन का भी मैंने आपको फोटो दिखाया, तो उसी के जैसा मिलता जुलता ये दिखता है। इसको पहले चिप्स के अंदर काट लिया जाता है और फिर उसको सनलाइट में ड्राई कर लेते हैं, जिससे इसको फैक्ट्री तक एक्सपोर्ट करना, फैक्ट्री तक भेजना, ट्रांसपोर्ट करना आसान हो जाए। फिर फैक्ट्री में ले जा करके इसके छोटे-छोटे पीसेस तोड़े जाते हैं, इसको ग्राइंड किया जाता है और इसके अंदर लगभग 85% तक ग्लूकोमैनन होता है, जो सॉल्यूबल फाइबर है, आपके एपेटाइट को घटाता है और आपको वेट लॉस करने में मदद करता है। तो उसका कॉन्सेंट्रेशन 85 से भी बढ़ा दिया जाता है और इसका एक पाउडर बन जाता है, जिसे कॉन्जैक पाउडर या कॉन्जैक गम के नाम से जानते हैं। फिर इसको रख दिया जाता है कि कभी भी 12 महीने में कभी भी इससे अगर हमको राइस, नूडल, पास्ता या फिर पैलेट्स अगर बनाने हो तो बनाए जा सके। फिर इसको फैक्ट्री के अंदर तैयार किया जाता है, इसमें पानी ऐड किया जाता है और सिट्रिक एसिड के एटमॉस्फेयर में, मतलब सिट्रिक एसिड के साथ में जब ये थिक हो सके उस पेस्ट के साथ में, जैसा आप सामने पेस्ट का टेक्सचर देख पा रहे होंगे, स्ट्रिक्ट कंडीशन के अंदर, लेबोरेटरी कंडीशन में इसको प्रिपेयर किया जाता है, क्योंकि इसकी जो शेल्फ लाइफ है 12 महीना, 14 महीना, 16 महीना, 2 साल इस प्रकार की होती है। तो जैसे आपने देखा होगा आईवी सलाइन, उसको स्ट्रिक्ट लेबोरेटरी कंडीशंस में प्रिपेयर किया जाता है और अगर लेबोरेटरी में जरा भी इंफेक्शन आ गया तो आपने देखा होगा, कई बार सुना होगा, सलाइन के अंदर फंगस लग गया, तो वो स्थिति इसके साथ भी हो सकती है। तो ऐसे में स्ट्रिक्ट कंडीशंस के अंदर इसको प्रिपेयर किया जाता है और प्रिपेयर करने के बाद में पानी के साथ में इसको पैक किया जाता है। जब आप इसको प्रिपेयर करते हैं तो पानी को ड्रेन कर देते हैं और इसके हमने कुछ एक वीडियोस भी बनाए हैं जिससे आपको ये समझ में आ सके कि इसकी डिफरेंट प्रिपरेशंस को कैसे बनाया जा सकता है। तो फिर इस नूडल्स को या फिर इस चावल को उस स्ट्रिक्ट कंडीशन के अंदर पैक किया जाता है। और ये डिफरेंट फॉर्म कौन-कौन सी है? राइस है, नूडल्स है, स्पैगटी है और डिफरेंट दूसरे फॉर्म्स हैं, आप सामने देख सकते हैं। इसके ओट नूडल्स भी बनते हैं और नॉर्मल नूडल्स भी बनते हैं जो आपके लिए जल्दी ही अवेलेबल भी होंगे। तो ये इस कंडीशंस में बनता है, प्योर वेजिटेरियन है और इसे कंज्यूम करने से आपकी ब्लड शुगर जरा भी स्पाइक नहीं होती। इसका कंपोजिशन आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके अंदर एनर्जी 100 ग्राम के अंदर मात्र 9 किलो कैलोरी है।
इसके अंदर जो कार्बोहाइड्रेट है वो है टोटल 5 ग्राम पर 100 ग्राम, उसमें भी 4 ग्राम फाइबर है, तो वो आपके बल्क स्टूल बनाने के काम आएगा। और इसके साथ में जो प्रोटीन है वो भी ना के बराबर है, 0.2 ग्राम है। फैट इसमें नील है, बाकी सारा वाटर कंटेंट्स है। तो इसके अंदर कैलोरी बहुत कम है, अल्ट्रा लो कैलोरी है, अल्ट्रा लो जीआई है, अल्ट्रा लो कार्ब है। इसलिए वेट लॉस के अंदर और diabetes के अंदर ये एकदम सूटेबल ऑप्शन है। तो आगे के क्वेश्चंस लेते हैं। अब दूसरा सवाल है, is Shirataki rice the same as regular rice? नहीं, ये सेम राइस नहीं है। ये लेबोरेटरी में प्रिपेयर किया हुआ चावल है, चावल का शेप है। मोर ओवर अगर बोला जाए, इसका टेक्सचर नॉर्मल चावल से मामूली सा अलग होता है, पर ये चावल के सब्सटीट्यूट के रूप में यूज किया जा सकता है। चावल के दूसरे सब्सटीट्यूट्स भी मैं आपको अक्सर बताता हूं, क्योंकि राइस किसी भी प्रकार का हो, अगर नॉर्मल राइस है तो उसमें लगभग 80% तक कार्बोहाइड्रेट है जो आपके ब्लड शुगर को स्पाइक करेगा। अगर आप brown rice लेते हैं, black rice लेते हैं, वाइल्ड राइस लेते हैं, या आप diabetes rice लेते हैं जो diabetes स्पेसिफिक करके बोला जाता है, आप कोई सा भी राइस लीजिए, उसमें करीब 65 से 75 और 80% तक स्टार्च होता है जो आपकी ब्लड शुगर को स्पाइक करता है। और इसके अंदर उसके कंपैरिजन में 100 ग्राम के अंदर मात्र 1 ग्राम नेट कार्ब है जो आपकी ब्लड शुगर को स्पाइक नहीं करता। तो ये इसमें बेनिफिट है। मैं आपको इसके लिए अलग से भी वीडियो बना करके दिया हूं जिसमें आपको नॉर्मल राइस के बारे में और इन लेंथ जानकारी मिलती है, जिससे आप जान सकते हैं कि आपके नॉर्मल राइस के अंदर कैलोरी और कार्बोहाइड्रेट की क्या मात्राएं हैं। इसके ऑल्टरनेट्स भी हो सकते हैं, जैसे मैंने आपको कई बार कैबेज राइस या कॉलीफ्लावर राइस लेने की भी सलाह दी है, जिसके अंदर 3 से 4% तक कार्ब होता है, पर उसके टेस्ट का इशू आता है। फिर मिलेट राइस है, अगर मिलेट राइस को अगर आप पका लेते हैं तो उसमें पानी सोक करने के बाद में 15 ग्राम तक या 20 ग्राम तक कार्बोहाइड्रेट रहता है, जो diabetes और वेट लॉस के लिए उतना सूटेबल नहीं है। या फिर अगर आप नॉर्मल इस प्रकार के राइस लेते हैं, जैसे white rice, brown rice, black rice या diabetes rice, तो उनमें पकने के बाद में 20 से 30% तक कार्बोहाइड्रेट होता है, जो काफी अधिक है। तो इसके लिए Shirataki Rice या कॉन्जैक राइस आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बनता है, पर इसका जो लुक है वो उससे मिलता जुलता है, परंतु ये एग्जैक्टली सेम नहीं है, डिफरेंट है। अब अगला क्वेश्चन है, what are nutritional benefits of Shirataki rice? तो जैसा मैंने आपको बताया, ये अल्ट्रा लो कार्ब है, अल्ट्रा लो, अ, एनर्जी है, अल्ट्रा लो जीआई है। इसके बाद में इसके अंदर फाइबर जो है वो सफिशिएंट है, ग्लूकोमेनन है, तो वो आपको वेट लॉस के अंदर मदद करता है। इसमें फैट और प्रोटीन नहीं है।
ये सारी इसके बेनिफिट्स हैं। तो वेट लॉस के अंदर और diabetes के अंदर ये सूटेबल ऑप्शन है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि how do we prepare shirataki rice. तो इसके कई सारे वीडियोस भी बना करके डाले हैं, उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, आप जाकर देख सकते हैं। Does shirataki rice have taste? तो Shirataki Rice का कोई टेस्ट नहीं है, कोई ऑर्डर नहीं है, इसमें कोई स्मेल नहीं है। आप जिस चीज में इसको प्रिपेयर करते हैं, आप चाइनीज टाइप में बनाएंगे राइस तो उसके फ्लेवर्स आ जाएंगे, आप वेज फ्राइड राइस बनाएंगे उसके फ्लेवर आ जाएंगे, आप दाल के साथ खाएंगे दाल का फ्लेवर आ जाएगा, जिस चीज के साथ आप बनाएंगे उसका फ्लेवर आ जाएगा। और वैसे भी जो नॉर्मल राइस है उसका कोई फ्लेवर नहीं होता, तो इसका भी कोई फ्लेवर ऐसा नहीं है, ठीक है। इसके बाद में can I use shirataki rice as a substitute of regular rice? तो जो लोगों को एनर्जी, ताकत के लिए अगर राइस खाने हैं वो लोग ये राइस यूज ना करें। जिन्हें वेट लॉस करना है, diabetes में लाभ पाना है, वो ही इस प्रकार का राइस यूज करें। इसके बाद में can I store shirataki rice? हाँ, इसको स्टोर किया जा सकता है। इसकी शेल्फ लाइफ 12 महीना, 14 महीना, 16 महीना, 20 महीना या 24 महीने तक हो सकती है। आप अपने पैकेट के ऊपर केयरफुली देखें और एक बार इसको ओपन करने के बाद में फ्रिज में रखें और फिर एक आध दो दिन के अंदर इसको कंज्यूम कर लें। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, इज Shirataki Rice वेज और नॉन वेज? ये प्योर वेज है। जैसा मैंने आपको बताया कि ये कॉन्जैक रूट से बनता है और वो रूट आपके सूरन है या फिर यम है उसके जैसी दिखाई देती है, पर ये एक ही फैमिली के हैं दोनों प्लांट, पर ये दूसरा प्लांट है कॉन्जैक और ये इंडिया में कल्टीवेट नहीं होता। अगर इसके बीज आज भी लगाएं तो 3 साल बाद इसका रूट बनके तैयार होगा, फिर उसका पाउडर बनेगा, फिर उससे उसका राइस बनेगा। तो ये एक लंबा प्रोसेस है, इसलिए आज की तारीख में इसका इंपोर्ट किया जाना ही जरूरी है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसके हेल्थ बेनिफिट। हेल्थ बेनिफिट मैंने आपको ऑलरेडी बताया, diabetes को कंट्रोल, रेमिशन और रिवर्सल करने के अंदर मदद देगा, वेट लॉस करने के अंदर मदद देगा। फिर इसके बाद में is this a artificial rice? तो जी हाँ, ये एक तरह का आर्टिफिशियल राइस है, परंतु इसको स्ट्रिक्ट लैब के जैसे एनवायरनमेंट में बनाना पड़ता है, जिससे किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल, फंगल, वायरल इन्फेक्शन इसमें ना आए, क्योंकि अगर जरा भी कंटामिनेशन आया तो ये स्पॉइल हो जाएगा, इसकी शेल्फ लाइफ खतरे में आ जाएगी। तो ये स्ट्रिक्ट लैब कंडीशन में बनाया जाता है, जैसे आपके सेलाइन की बॉटल्स बनाई जाती हैं।
अब इसके बाद में इसकी कॉस्ट के ऊपर क्वेश्चन उठना लाजमी है, क्योंकि इसके अंदर कॉस्ट फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और लोगों के दिमाग में आता है कि अरे ये तो इतना महंगा है, Shirataki Rice इतना महंगा है, या कई बार लोग इसी तरह के क्वेश्चन करते हैं लो कार्ब आटे के लिए, क्योंकि वो भी लगभग साढ़े पाँच सौ छह सौ रुपए किलो आता है। तो इस प्रकार की चीजों के अंदर कॉस्ट इन्वॉल्व है, ये बात सही है, क्योंकि ये चीजों की प्रोडक्शन कॉस्ट ही ज्यादा है। और अगर आप कॉस्ट के बारे में सोच रहे हैं तो ये भी ध्यान रखिए कि अगर आप लाइफ टाइम diabetic रहते हैं या ओबीज रहते हैं तो उसकी कॉस्ट भी आपको बहुत अधिक चुकानी पड़ती है। तो diabetic रहने की कॉस्ट और नॉन diabetic होने से बेनिफिट, अगर इन चीजों को आप देखेंगे तो फिर भी आप फायदे में रहेंगे, क्योंकि एक diabetic पेशेंट पूरे जीवन में 10 से 15 लाख की दवाइयां खा लेता है। फैमिली को स्ट्रेस आता है वो अलग, मेंटल टॉर्चर की तो कोई कीमत नहीं हो सकती, और हमको इंसान को लूज करना पड़ता है कई इस प्रकार की लाइफ थ्रेटनिंग इलनेसेस के कारण। तो उसको देखते हुए ये बुरा नहीं है अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि आपको diabetes को हराना है। तो ऐसी स्थिति में इन चीज़ों का आप सपोर्ट ले सकते हैं। और फिर भी अगर आपकी कुछ क्वेरीज हैं तो सामने दिए गए नंबर पर सबमिट करें, मैं मेरी टीम आपकी मदद करेगी।